नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। सर्दी का मौसम है और बाज़ार में बहुत सारी सब्जियां आई हुई हैं। आज हम सब्जियों से नवरंग अचार बनाएंगे। खाने के साथ में आप इसे निकाल कर रख लें तो खाने का टेस्ट दुगना हो जाता है। और अचार को एक बार बना के रख लें, पूरे चार पाँच महीने तक खा सकते हैं। तो शुरू करते हैं बनाना। नवरंग अचार बनाने के लिए हमने ये सब्जियां ले ली हैं। शलगम 150 ग्राम, फूलगोभी 200 ग्राम, मूली 150 ग्राम, करेले 100 ग्राम, गाजर 150 ग्राम, हल्दी 150 ग्राम, Beans 100 ग्राम, अदरक 100 ग्राम और हरी मिर्च 100 ग्राम। तो ये सारी सब्जियां लगभग सवा किलो हो जाती हैं। अचार बनाने के लिए सबसे पहले इन सब्जियों को काट कर तैयार करना होगा। करेले का आगे पीछे का हिस्सा काट कर हटा देंगे और पतले पतले स्लाइस बना लेंगे इसके। सारी सब्जियां हमने पहले ही अच्छे तरीके से धोकर पानी सूखने तक सुखा ली हैं। अब मैं ये मूली काट लेती हूँ। इसको पहले हम छीलेंगे। अब मूली को हम लगभग डेढ़ दो इंच के पीसेस में पहले डिवाइड कर लेते हैं। पीसेस तो आप अपनी पसंद से कैसे भी बना सकते हैं, लेकिन मैं मूली के थोड़े लंबे पीसेस बना रही हूँ। और अब ये गाजर ले लेते हैं, तो इन्हें भी हम पहले छील लेंगे। ये हमने गाजर काट लिए और ये फूलगोभी, फूलगोभी कट गए। ये Beans है। अब ये शलजम और ये सब्जियां हमने काट ली, इन्हें हमें ब्लांच करना है। तो जो अदरक, हरी मिर्च, हल्दी बची है उन्हें बाद में काट लेंगे। सब्जियों को ब्लांच करने के लिए हम बर्तन में इतना पानी डालेंगे कि सब्जियां हमारी अच्छे तरीके से डूब जाएं। इसे ढक देते हैं ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए। पानी में अच्छा उबाल आ गया। ये सारी सब्जियां जो हमने काटी हैं वो हमने डाल दी पानी में। फ्लेम हाई है। इन सब्जियों को हम ढककर घड़ी से देखकर तीन मिनट कुक होने देंगे। तब तक हम बचे हुए हरी मिर्च, अदरक और हल्दी को भी काट लेते हैं। अदरक और कच्ची हल्दी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, इन्हें अचार में ज़रूर शामिल करें। और तीन मिनट हो गए इन्हें कुक होते हुए। सब्जियां ब्लांच हो गई, फ्लेम तुरंत बंद कर देंगे और सब्जियों को छान लेंगे। ये प्याले के ऊपर छलनी रख ली और इसमें सब्जियां डाल देते हैं।
तो ये ट्रे पर हमने एक कपड़ा रख लिया। सब्जियों का पानी अच्छे तरीके से निचोड़ गया है। अब हम इन्हें कपड़े के ऊपर डाल देंगे सुखाने के लिए। पूरा अच्छे तरीके से इन्हें खोल देंगे। सुखाने के लिए आप इन्हें धूप में रख सकते हैं दो घंटे के लिए, या फिर एक घंटे पंखे के नीचे छोड़ दें। तो मैं इन्हें पंखे के नीचे रखने जा रही हूँ। पूरा जितना आप इन्हें खुला कर सकते हैं खोल दीजिए, बस इनकी जो नमी है ऊपर की वो हट जाए। हमें ज़्यादा सब्जियों को नहीं सुखाना है। तो मैं इन्हें सुखाने रख देती हूँ। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और इन सब्जियों को हमने पंखे की हवा में रख दिया था। लगभग डेढ़ घंटा हो गया हवा में रखे हुए। ये बिल्कुल अच्छे से सूख कर तैयार हो गई हैं। देखिए, हम इन्हें उठा रहे हैं तो पानी बिल्कुल हाथों पर नहीं आ रहा है और हमें बहुत ज़्यादा सुखानी भी नहीं है ये। तो अब अचार बनाते हैं। अचार के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। तो ये पैन ले लिया। ये एक तिहाई कप पीली सरसों, टेबल स्पून से नापेंगे तो छः टेबल स्पून पीली सरसों है। मीडियम फ्लेम पर एक मिनट रोस्ट कर लेंगे। हमें मसालों की नमी ख़त्म करनी होती है। अगर हम इन्हें तेज़ धूप में रख दें तो भी मसाले अच्छे से सूख के तैयार हो जाएंगे। पीली सरसों की जगह आप काली सरसों भी ले सकते हैं और राई भी ले सकते हैं। इसे हमने एक मिनट भून लिया। और ये एक चौथाई कप सौंफ, दो टेबल स्पून मेथी के दाने और एक छोटी चम्मच जीरा। इन्हें भी हम हल्का सा भूनेंगे, जस्ट एक डेढ़ मिनट, बस मसालों से हल्की सी खुशबू निकलने लगे। इनसे अच्छी खुशबू आने लगी है, भुन गई है। डेढ़ मिनट में मसाले भुनकर तैयार हो गए। इस सरसों ठंडी हो गई, इसे हम जार में डाल देते हैं और एकदम दरदरा पीसेंगे। और ये सरसों देखिए हमने एकदम दरदरी पीसी है। और अभी मसाले भी पीस लेंगे, इन्हें भी हमें दरदरा पीसना है, एकदम मोटा मोटा। और ये भी हमने दरदरे पीस लिए। तो ये कढ़ाई ले ली हमने और इसमें डाल रहे हैं हम एक कप सरसों का तेल। अचार के लिए सरसों का तेल सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं, धुआं उठने तक हम इसे गर्म करेंगे, क्योंकि सरसों के तेल का जो तीखापन है वो कुछ लोगों को पसंद नहीं आता। तो तेल को अच्छे से गर्म कर लिया जाए तो वो तीखापन कम हो जाता है। अगर आप सरसों के तेल का तीखापन पसंद करते हैं तो इसे बहुत ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, बस उतना ही गर्म करेंगे जितने में कि मसाले भुन सकें। और सरसों के तेल से धुआं उठने लगा है, अच्छा गर्म हो गया ये। अब हम गैस को एकदम धीमा कर देते हैं और ऑयल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि अभी अगर हमने इसमें मसाले डाल दिए तो वो जल जाएंगे। ऑयल थोड़ा ठंडा हो गया है, अब इसमें से धुआं भी नहीं निकल रहा। हम इसमें डालते हैं एक छोटी चम्मच अजवाइन, आधा छोटी चम्मच हींग, एक छोटी चम्मच साबुत काली मिर्च। ये मिर्ची अचार में बहुत अच्छी लगती है। और ये एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर मिला लेते हैं इन्हें। अब ये सब्जियां भी डाल देते हैं इसमें। फ्लेम बंद कर दिया हमने पहले ही।
हल्दी और ये अदरक, हरी मिर्च। अब थोड़े से और मसाले, ये एक छोटी चम्मच कलौंजी डाल रहे हैं, ये ऑप्शनल है लेकिन अच्छी लगती है ये अचार में। और सादा नमक तीन टेबल स्पून या स्वादानुसार नमक डाल दीजिए। एक टेबल स्पून काला नमक। काले नमक का स्वाद भी अचार में बहुत अच्छा आता है। ये एक चौथाई कप कश्मीरी लाल मिर्च, ये कम तीखी होती है और अचार में बहुत अच्छा कलर देती हैं। और सारी चीज़ों को मिलाते हैं। पीली सरसों जो हमने भून कर पीसी थी और ये सौंफ, जीरा, मेथी दाना मिला देते हैं सारी चीज़ों को। और सबसे लास्ट में डाल रहे हैं हम आधा कप विनेगर। इससे अचार में टेस्ट अच्छा आ जाता है और अचार बहुत लंबे समय तक चलते हैं। जो चाउमीन में डलता है वही विनेगर मैंने यूज किया है। आप अचार के लिए कोई भी विनेगर ले सकते हैं, एप्पल साइडर भी ले सकते हैं। नवरंग अचार तैयार हो गया, लेकिन अभी आप इसे खाएंगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा। इस अचार को जब आप तीन चार दिन के बाद खाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तब तक सारे मसाले फूल जाएंगे और सब्जियों के टुकड़े हैं उनके अंदर मसाले एब्जॉर्ब हो जाएंगे। चार दिन के बाद ये अचार कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो गया है। और मुझे ये थोड़ा सूखा लग रहा था तो मैंने एक कप सरसों का तेल गरम किया, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे पहले किया था, और ठंडा करके अचार में मिला दिया। और अब ये तेल अचार में बिल्कुल सफिशिएंट है, आपको और तेल डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप इसे किसी कंटेनर में भरेंगे, तेल नीचे बैठ जाता है, अचार ऊपर से थोड़ा सूखा लगता है, तो निकालते समय आप अचार को चमचे से चला दीजिए और बहुत ही अच्छा अचार ऊपर आ जाएगा। आप उसे निकाल लीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा ये अचार। और इस अचार को आप बिल्कुल इसी तरीके का रख कर छः महीने तक खा सकते हैं। जब आप सब्जियों को ब्लांच करें तो पानी में उबाल आने के बाद सब्जियां डालें, ढककर सिर्फ तीन मिनट कुक करें और सब्जियों को फटाफट छलनी में छान कर निकाल लें। इसके बाद तो तेल गरम करना है, मसाले मिला देने हैं, अचार बनकर तैयार है। तो आप ये अचार बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मुझे बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।